कुत्ता और हड़ी, एक भूखे कुत्ते को गाउं के एक कसाई ने दया कर हड़ी का एक टुकड़ा दे दिया। कुत्ते ने हड़ी का वल टुकड़ा मुँ में दबाया और खुशी-खुशी एकांद तलाश में चल पड़ा। एकांद में वह आराम से त्रिप्थ होने तक हड़ी को चूसकर उसका स्वाद लेना चाहता था। रास्ते में एक नदी पड़ी। कुत्ता जब नदी के किनारे से गुजरा तो उसकी द्रिष्टी नदी के पानी पर दिखाई दे रही अपनी ही परच्छाई पर पड़ी। मूर्ग कुत्ते ने सोचा कि कोई दूसरा कुत्ता वहां मौजूद है जो उसे गुर रहा है। अपनी परच्छाई में उसे अपने मूह में दभी हड़ी दिखाई दी और वह मूर्ग तावश सोचने लगा कि दूसरे कुत्ते के पास भी हड़ी है। वह लालत से भर उठा और उस हड़ी को हथिया ने अपना दिमाग लड़ाने लगा। उसे अपनी शक्ती पर अभिमान था। उसके सोचा कि दूसरे कुत्ते को मैं भौक कर दरा दूंगा और हड़ी चीन लूंगा। अगर ये भौकने से नहीं डरा तो लड़ाए में तो मैं इसे हरा ही दूंगा। उसके बाद वह नदी में देख रही अपनी ही परचाई पर भौकने लगा। जिससे उसके मूँ में दबी हड़ी पानी में गिर गई। कुत्ते के देखा कि दूसरे कुत्ते के मूँ में भी अब हड़ी नहीं थी। कुत्ते को अपनी मूरखता का अहसास हो गया और वह मूँ लटका कर वहां से चला गया। लालच ने उससे वह भी छीन लिया जो उसके पास था। सी लालच बुरी बला है।